टेन डिवाइडेड बाई फोर कैसे कैलकुलेट करें अभी हम सीखेंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं divide के सिंबल को हम कुछ ऐसे लिखते हैं, टेन divide फोर, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं टेन बाई फोर। ठीक है, चलिए हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम अपना टेन में फोर का divide करें, ओके। तो देखिए हम सर्वप्रथम एक डिजिट की संख्या लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने देखा कि एक डिजिट की यदि मैं संख्या लेता हूँ तो कितना बन रहा है, वन। कितना बन रहा है आपका, एक बन रहा है, जो इस चार से छोटा है, यानी हम भाग नहीं दे सकते हैं। ठीक है, तो फिर हम क्या करें, अगले एक अंक को और शामिल कर लें, कितना बन गया, दस। अब हम चार का पहाड़ा कितनी बार बोलें कि आपका दस से बड़ा नहीं आना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर मैं चार का पहाड़ा लिख देता हूँ, एक चौक चौक, बे चौक आठ, तीन चौक बारह। देखिए तीन बार बोले हैं दस से बड़ा आ गया, लेकिन दो बार पहाड़ा बोलते हैं दस से बड़ा नहीं आ रहा है, कितना आ रहा है, आठ आ रहा है। ठीक है, फिर इसको मैंने माइनस किया, दस माइनस आठ कितना आ गया, दो। उसके बाद आगे क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ पर पॉइंट लगाते हैं। जैसे यहाँ पॉइंट लगाते हैं तो इसके साथ हम एक ज़ीरो लिख सकते हैं, ओके। ठीक है, आगे फर्दर divide करने के लिए या तो जो माइनस करने पर आता है उसको सेंसफुल कह दो, और आगे divide करना चाहते हैं तो फिर यहाँ पॉइंट लगाना पड़ेगा। ठीक है, ऐसे समझो। अब हम चार का पहाड़ा कितनी बार बोलें, ठीक है, कि आपका बीस से बड़ा नहीं आना चाहिए। ऐसे आगे से आगे हम चेक करते जाएंगे। तो एक चौक चौक, बे चौक आठ, तीन चौक बारह, चार चौक सोलह, पाँच चौक बीस। देखिए बीस खुद ही मिल गया, कितनी बार बोलने पर, पाँच बार बोलने पे। ठीक है, फिर हमने माइनस किया, क्या आ गया, ज़ीरो, यानी आपका भाग कंप्लीट हो चुका है। यह जो संख्या आई है यह दोस्तों आपका यहाँ पर भागफल बना है, और यह जो ज़ीरो है ये दोस्तों आपका शेषफल बना है। तो इस तरीके से हमने अपना टेन डिवाइडेड बाई फोर कैलकुलेट किया। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट कर बताएं। धन्यवाद।